Good evening my dear students. आज हम करेंगे class tenth The Necklace. Matilda is invited to a grand party. यानी कि मटिल्डा एक करेक्टर है इस लेसन में, उसको एक बड़ी पार्टी में बुलाया जाता है। She has a beautiful dress but no jewellery. उसके पास ड्रेस, बहुत सुंदर ड्रेस तो थी बट कोई ज्वेलरी नहीं थी। She borrows a necklace from a friend. So वो अपनी वो फ्रेंड से एक नेकलेस लेती, हार उधार लेती है एंड लूज इट, और उसको खो देती है। व्हाट हैपन्स देन, फिर क्या घटना घटित होती है? तो ये सब जानने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अपनी जो स्टोरी है इसको कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा। तो let's start our lesson. She was one of those pretty young ladies born as if through an error of destiny into a family of clerk. यानी कि वो उन सुंदर औरतों में से, उन सुंदर नौजवान औरतों में से थी जो भाग्य की गलती से, एक भाग्य की गलती की वजह से क्लर्क की फैमिली में जिनका जन्म हो गया था। शी हैड नो डोरी, उनके, उसके पास कोई दहेज नहीं था, नो होप्स, कोई आशा नहीं थी, no means of becoming known, और न कोई ऐसा साधन था जिससे वो किसी के द्वारा जानी जाए। Loved and married by a man either rich और डिस्टिंग्विश्ड, यानी कि, यानी कि उसके पास कोई आशा, कोई दहेज नहीं था, कोई ऐसा साधन नहीं था जिसकी वजह से वो किसी डिस्टिंग्विश्ड और रिच व्यक्ति के द्वारा उसको जो है जाना जाए या फिर उनसे शादी कर सके। And she allowed herself to marry a pretty clerk, petty clerk in the office of the board education. और इसीलिए, इसी वजह से उसने अपने आप को जो आज्ञा दे दी, यानी कि उसने अपनी शादी कर ली एक छोटे से क्लर्क, पैटी होता है एक छोटा सा तुच्छ एक क्लर्क से जो बोर्ड ऑफ एजुकेशन में क्लर्क था। शी वॉज सिंपल, वो साधारण थी, बट शी वॉज अनहैप्पी, लेकिन वो दुखी थी। She suffered incessantly feeling herself born for all delicacies and luxuries, यानी कि वो इंसेसेंटली मीन्स लगातार वो हमेशा दुखी रहती थी, सिर्फ ये सोच के कि feeling herself born for all delicacies, कि उसका जन्म तो आरामदायक जीवन जीने के लिए और खुशनुमा जो है वो पूरे ऐशो आराम भरा जीवन जीने के लिए उसका जन्म हुआ, ये बातें सब सोच के वो हमेशा दुखी होती रहती थी। She suffered from the poverty of her apartment, वो अपने अपार्टमेंट यहाँ पे घर है, वो अपने घर की जो गरीबी थी उसकी वजह से जो हमेशा दुखी रहती थी। द सेबी वॉल्स, उसकी जो सीलन से भरी और दीवारों से वजह से दुखी होती थी। एंड द वोन चेयर्स, और पुरानी जो चेयर्स थी।
उनकी वजह से हमेशा परेशान रहती थी। All these things tortured and angered her ये सारी चीज़ें जो है उसे यातना देती थी, दुखी करती थी और उसे गुस्सा दिलाती थी। When she seated herself for dinner opposite her husband जब वो डिनर के लिए अपने हस्बैंड के बिल्कुल दूसरी विपरीत दिशा में बैठती थी हु अनकवर्ड द टर्टिन जो कटेरे कटोरे को का ढक्कन उठाते थे with a delighted air saying एक खुश भरे अंदाज में ये कहते थे ओ the good pot pie ओ बहुत अच्छे मालपुए पोट पाई क्या होता है, मालपुए होते हैं। तो कहता है I know nothing better than that उसके हस्बैंड कहते थे ये वर्ड्स कि मैं इससे ज़्यादा अच्छा मुझे कुछ नहीं लगता, इससे अच्छा तो कुछ हो नहीं सकता। शी वुड थिंक ऑफ़ लेकिन उसकी विपरीत उसकी पत्नी क्या सोचती है, यानी कि ये जो मैटिल्डा क्या सोचती है she would think of elegant dinners elegant होता है शानदार, यानी कि वो शानदार डिनर्स के बारे में सोचती है ऑफ़ शाइनिंग सिल्वर चमकती हुई चांदी में। She thought of the exquisite food executive food यानी कि वो एक बहुत अच्छे फ़ूड के बारे में, शानदार भोजन के बारे में सोचती इन मार्वलस डिशेज शानदार प्लेटों के उसमें परोसा हुआ हो। She had neither frocks nor jewels ना उसके पास फ्रॉक्स थे और ना ही कोई ज्वेलरी थी। नथिंग कुछ नहीं था and she loved only those things जो चीज़ उसके पास नहीं थी, उसको वही चीज़ें अच्छी लगती थी। She had a rich friend उसकी एक अमीर दोस्त थी a schoolmate at the convent यानी कि कॉन्वेंट स्कूल में एक उसकी सहपाठी थी। Who she did not like to visit जिसके पास वो जाना पसंद नहीं करती थी। She suffered so much when she return क्योंकि जब वो वापस लौटती थी, वो बहुत दुखी होती थी। She wept for whole days वो पूरा दिन रोती थी फॉर डेस्पेयर एंड डिसअपॉइंटमेंट निराशा से और उदासी की वजह से वो हमेशा पूरा दिन फिर वो रोती थी। On evening her husband returned elated bearing in his hand a large envelope एक शाम को उसके पति जो है बहुत गर्व से भरे हुए जो है एक हाथ में एक बड़ा एनवेलप एक लिफाफा लिए हुए वापस आते हैं ऑफ़िस से। Here he said उसने कहा, ये देखो here is something for you देखो मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ है। She quickly drew out a printed card उसने जल्दी से शीघ्रता से छपा हुआ कार्ड बाहर निकाल दिया एनवेलप से। ऑन विच वर इंस्क्राइब्ड होता है, लिखे इंस्क्राइब होना होता है, लिखा हुआ होना दीज वर्ड जिसके ऊपर ये वर्ड्स लिखे हुए थे। The minister of public instruction and madam George Ramponneau यानी कि जो मिनिस्टर ऑफ़ पब्लिक इंस्ट्रक्शन जो मैडम जॉर्ज रैम्पोनू जो है ask the honour of M mister and Mrs lawyer लोइसेल कंपनी की मिस्टर और मिसेज लोइसेल की कंपनी जो है वो बुलाते हैं मंडे इवनिंग में जनवरी 18 at the minister's residence, minister के रेजिडेंस में, उसके निवास स्थान में। इंस्टेड ऑफ बीइंग डिलाइटेड, यानी कि खुश होने के बजाय, इंस्टेड होता है कि बजाय, खुश होने के बजाय, as her husband had hope, जैसा कि उसके पति ने आशा की थी, she threw the invitation spitefully, उसने ईर्ष्या के साथ, स्पाइटफुली क्या होता है, ईर्ष्या से या गुस्से से उसने क्या किया, उस इनविटेशन को, उस निमंत्रण पत्र को फेंक दिया। अपॉन द टेबल मरमरिंग, कुछ बुदबुदाते हुए जो टेबल पे फेंक दिया। What do you suppose I want with that, तुम क्या सोचते हो मैं इसका क्या करूँ। फिर उसके हस्बैंड कहते हैं बट माय डियरी, लेकिन मेरे प्रिया, आई थॉट, मैंने सोचा, it would make you happy, इसे तुम, तुम इससे खुश हो जाओगे। यू नेवर गो आउट, तुम कभी बाहर नहीं जाती। And this is an occasion, और ये एक अवसर है, एंड ए फाइन वन, और एक अच्छा अवसर है। एवरीबॉडी विशेज वन, और इस प्रकार के अवसर की तो हर कोई इच्छा करते हैं। And it is very select, और ये बहुत कम लोगों को मिला है। Not many are given to employees, यानी कि जो एम्प्लॉय थे वहाँ पे काम कर्मचारी थे उनको ज़्यादा को ये नहीं दिया गया। यू विल सी, तुम वहाँ पे देखोगे the whole official world there, कि तुम वहाँ पे यानी कि तुम पार्टी में पूरा जो ऑफिशियल जो वर्ल्ड होगा उन सभी से तुम वहाँ पे मिल पाओगी। She looked at him with an irritated eye and declared impatiently, उसने बहुत ही इरिटेटेड यानी कि बहुत ही गुस्से से, गुस्से भरी आंखों से उसकी तरफ देखा और ये घोषणा की, यानी कि ये कहा इम्पेशेंटली, अधीरता से कहा, what do you suppose I have to wear to such a thing as that. तो कहता है तुमने क्या सोचा है मैं क्या पहनूंगी ऐसी पार्टी में। He had not thought of that, उसने तो इसके बारे में सोचा ही नहीं था। स्टैमर्ड, वो हकलाया। Why the dress you wear when we go to the theatre, तू क्यों वो ड्रेस ठीक नहीं है जो हम, जो तुम थिएटर पे ज-, थिएटर में जाती हो तो पहनती हो। कहता है it seems very pretty to me, ये मुझे बहुत सुंदर लगती है। ही वॉज साइलेंट स्टूपिफाइड, और वो बिल्कुल चुप और शॉक्ड यानी कि उसको थोड़ा स्तब्ध था। इन डिसमे यानी कि निराशा के साथ। At the sight of his wife, उसकी पत्नी के, के दृष्टिकोण से यानी कि उसके एक झलक से वो दुखी भी था। वीपिंग यानी कि जब वो रो रही थी। ही स्टैमर्ड, वो हकलाया। व्हाट इज द मैटर, क्या हुआ। व्हाट इज द मैटर, क्या मामला है, क्या बात है। बाय ए वायलेंट एफर्ट यानी कि बहुत ज़्यादा प्रयास करने पर। She had controlled her vexation, vexation होता है पीड़ा, यानी कि बहुत ज़्यादा कठोर प्रयास करने पर ही उसने अपनी जो पीड़ा थी उसको कंट्रोल, पीड़ा को कंट्रोल किया। And responded in a calm voice, और बड़ी शांत आवाज़ में उसने उसको जवाब दिया। Wiping her moist cheeks, moist होता है गीले जो गालों को पूछते हुए उसने बोला, नथिंग, कुछ नहीं, only I have no dress and consequently I can not go to this affair. फिर वो क्या कहती है कि मेरे पास कोई ड्रेस नहीं है और परिणाम स्वरूप, कॉन्सिक्वेंटली क्या होता है, परिणाम स्वरूप I can not go to this affair, और इस मामले में, इस यानी कि पार्टी में फिर मैं नहीं जा सकती।
Give your card to some colleague whose wife is better fitted out than I. फिर वो कहती है कि ये जो कार्ड है तुम अपने किसी कुलीग को, अपने किसी साथी को दे दो जिसकी वाइफ ज़्यादा फिट हो, यानी कि इसके लिए, यानी कि जिसके पास अच्छा अपने आप को अडोर्न करने का अच्छा कपड़े वगैरह हो, तो तुम उसको दे दो। He was grieved, वो दुखी हुआ, बट आंसर, लेकिन उसने उत्तर दिया, let us see Matilda, हमें देखने दो, हमें सोचने दो Matilda, how much would you suitable costume cost. कहता है भाई तुम्हारी जो कॉस्ट्यूम होगी, तुम्हारा जो ड्रेस होगी, उसकी सही क्या कीमत होगी, कितना पैसे लगेंगे उसमें। Something that would serve the other occasions, कुछ ऐसा जो दूसरे ओकेजन में भी काम आ जाए, दूसरे ओकेजन में भी तुम यूज कर सको। समथिंग वेरी सिंपल, कुछ बिल्कुल साधारण सा। She reflected for some seconds, reflect करना होता है सोचना। अब उसने कुछ सेकंड के लिए सोचा, थिंकिंग ऑफ ए सम, यानी कि उस राशि का विश्वास, थिंकिंग करते हुए, यानी कि उसके बारे में सोचते हुए, that she could ask for, जो, जो उसको मांगनी थी, without, without bringing with it an immediate refusal, यानी कि ऐसी जो राशि जो वो मांगे और उसको तुरंत कोई जो है रिफ्यूजल भी ना मिले, यानी कि उसके हस्बैंड उसको मना भी ना करें, कुछ ऐसी राशि वो सोच रही थी। एंड ए फ्राइटेंड एक्सक्लेमेशन, और वो नहीं चाहती थी कि कोई ऐसी राशि बोल दे जिससे कोई उसके पति का कोई भयभीत जो है एक्सक्लेमेशन उसको प्राप्त हो और रिफ्यूजल प्राप्त हो जाए। From the economical clerk, economical होता है एक किफ़ायती या फिर एक कंजूस पति से उसको भाई रिफ्यूजल ना मिले, वो ऐसी राशि सोच रही थी कि जो राशि बोल के उसके पति उसको इनकार ना कर पाए। फाइनली अंत में she said in a hesitating voice, उसने एक हिचकिता हिचकिचाते हुए आवाज़ में कहा, I can not tell exactly, मैं तुम्हें अच्छे से तो नहीं बता सकती, but it seems to me that four hundred francs ought to cover it. फिर वो कहती है कि मुझे ऐसा लगता है कि इसके लिए इसको कवर, यानी कि इसको कवर करने के लिए, यानी कि इसके लिए 400 जो फ्रैंक्स हैं वो काफ़ी होंगे। He turned to a little pale, उसका जो चेहरा, उसके हस्बैंड का चेहरा थोड़ा पीला पड़ गया, फोर, क्योंकि he had saved just this sum to buy a gun, क्योंकि उन्होंने, उसने इतनी ही राशि जो है धनराशि एक गन खरीदने के लिए बचा के रख रखी थी। That he might be able to join some hunting parties the next summer, ताकि वो अगली समर यानी कि ग्रीष्म ऋतु में एक हंटिंग पार्टी को ज्वाइन कर सके, यानी कि शिकारी लोगों की जो पार्टी थी जाती थी उसको वो उसमें शामिल हो उसके विद सम फ्रेंड्स, उसके कुछ दोस्तों के साथ, who went to shoot larks, जो लार्क एक प्रकार का पक्षी होता है उसका शिकार करने के लिए जाते थे उसके उनके साथ जा सके ऑन संडे, संडे को। नेवरदलेस फिर भी ही आंसर, उसने आंसर दिया, वेरी वेल, बहुत अच्छा, I will give you four hundred francs, कि मैं तुमको 400 फ्रैंक्स दे दूंगा, but try to have a little little pretty dress, लेकिन जो है एक।